आजकल के मोडन जमाने में टेक्नलोजी लोगों पर अच्छा खासा सर दिखा रही है और कोई चाहता है कि उसके पास भड़िया मुबाइल, लाप्टाप, कम्प्यूटर, E-ID के अलावा लिटिस टेक्नलोजी हो भले ही आजकल लोगों के पास समय की कमी है परिवार या दोस्तों से मिलने की या फिर बात करने का समय नहीं है लेकिन मोबाइल पर चैटिंग करने में कुछ लोग दिन में 15-16 घंटे तो बिताही लेते हैं जिसका असर उनकी डिप्रेशन सेहत पर भी पड़ रहा है चैटिंग का मतलब है कि आप अपने दूर के दोस्तों के साथ भी जुड़े हुए हैं लेकिन लोग तो अपने पास बैठे लोगों से भी जब चैटिंग के जरीए बात करनी शुरू कर देते हैं तो यहाँ परिशानी की बात है कोशिश करें कि कभी कभार फेस टू फेस भी दूसरों की बात चीत करें आप इससे आजसानी से दूसरों को अपने मन की बात बता सकेंगे धीरे-धीरे चैटिंग की लद भी छोड़ जाएगी नियम से ओफलाइन रहें अपनी लाइफ में यहाँ नियम बना लें कि दिन में कम से कम दो घंटे तक अपना मोबाइल उफ रखे ऐसा बैटरी खतम होने पर ही नहीं बलकि आदद बना कर रखे और स्विच ओफ कर दें धीरे-धीरे समय को भढ़ाते जाएं शारिरिक दिक्कत होना मोबाइल या इंटरनेट का ज्यादा इस्तमाल करने वाली महिलाएं जो चैटिंग के लटकी शिकार हैं वो सेहत से जुड़ी परिशानियों से गुजर रही हैं जैसे कि हड़ी और जोडों में दर्द आखों की परिशानिया ठका बटा दी इसका कारण है खंटो एक ही पोजीशन में बैठे रहना एक्सरसाइज ना करना इससे धीरे धीरे हड्या कमजोर होनी शुरू हो जाती हैं शारिरिक फिटनेस के लिए घर से बाहर सेर करने जाएं और कोशिश करें कि मोबाइल घर पर ही छोड़ दे let's see a newski report